दोस्तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं STCW Convention के बारे में उसका content के बारे में और function के बारे में तो normally जब भी हम लोग function 3 का oral के लिए जाते हैं तो हम लोगों से वो STCW Convention के बारे में सर्वेर जो है पूछते हैं कि बताओ कि STCW Convention क्या है तो हमें सबसे पहले answer करना हुआ कि STCW को जो official नाम दिया गया है वो होता है International Convention on the Standard of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarer उसी को short form में STCW का नाम दिया गया है तो एक बार फिर से मों बोलते हैं कि International Convention on the Standard of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarer अब बोलता है कि STCW का aim क्या है तो जो भी life, safety जो होता है of life of property at sea and the protection of marine environment तो जो main focus है STCW का वो है कि जो safety of life होना चाहिए at sea safety of property होना चाहिए at sea और protection होना चाहिए marine environment का तो इसी के लिए उन्होंने क्या गया है कि एक international level पे मतलब होता है कि जो भी member state STCW को comply करते हैं तो जो member state मतलब जो भी country है उन्होंने अपने हर एक country में same standard एक set किया training का, certification का और watch keeping का मतलब जो training इंडिया में है वही training किसी और country में भी हो रहागा अगर वो STCW का training complete कर रहे है तो उन्होंने एक standard set कर दिया worldwide या internationally for the training, certification and watch keeping so that वो लोग मेंटेन कर सके safety of life at sea का property at sea का और protection of marine environment अब हम लोगों से basically वो लोग पूछते है कि content of STCW, तो STCW content देखने से पहले हमें यह पता होना चाहिए कि convention क्या होता है और code क्या होता है convention उसे बोलते हैं जो भी किसी भी basic requirement को बारे में बताता है convention करने का एक ही मतलब होता है कि वो एक treaty होता है between the number of country के वीच में जो की basic requirement को वो लोग outline करते हैं बट अगर code हो गया तो code कहने का मतलब होता है कि जो भी basic requirement convention में लिखा होता है जो भी outline किया जाता है convention में जो भी basic requirements है उसी basic requirement को जो code है वो enlarge करता है और explain करता है in code बतलब जो भी हम लोगो basic requirement अगर हम stcw convention की बात करते हैं इसमें जो भी convention में जो basic requirements है उसको उन्होंने stcw code के थुरू enlarge किया है या explain किया है वो हम लोग बोल सकते हैं तो अब हम लोग आते हैं content के बारे में कि stcw convention जो stcw convention है उसका content क्या है तो stcw convention को सबसे पहली बात है उसको 3 section में divide किया गया अब वो 3 section क्या है तो जो first section है stcw convention का वो होता है articles और second होता है nx और third होता है stcw code अब हम लोगों को यह सोचने वारे पात है कि articles क्या है nx क्या है और stcw code में वो लोग cross questions कर सकते हैं कि articles बताओ कि articles क्या होते हैं तो हम लोग go articles के बारे में बताना है कि जो भी legal responsibilities होती है वह articles में outline किये हुए रहते हैं और उसको जो भी participate इसे उनको जो भी legal responsibilities है उन criteria से जो भी parties है उनको fulfill करना होता है अब यहां पर parties का नाम आता है तो parties का मतलब होता है country जो भी उनके member state है उसी को STCW में parties के नाम से बुलाया जाता है अब second जो section उसके बारे में बात करते हैं NX तो NX क्या है कि जो भी legal responsibility articles में लिखा हुआ है उसी का जो technical details होता है वो NX में उन्होंने outline किया हुआ है तो articles में सबसे पहले उन्होंने legal responsibilities दी फिर NX में उस legal responsibilities के लिए जो भी technical details होते हैं उन्होंने एन एक से में डाल दिया ची जनाता है हट साथ इस्टी सीडविव कर्मेंशन का वह स्थीसीडवू एस्टीसीडवू कोड अब कोड में क्या हैं निप जो भी कोड्स क Bentुन्स करता है यहrü सब्सक्राइब क्या हुआ है या उनको ऐसे डारेक बोल सकते हैं कि सब्सक्राइब कोड़ अब बात करते हैं हम लोग तो अगर इस्टीचिव कोड को देखेंगे इसको तो पार्ट में बाता गया एक होए पार्ट ए जो कि mandatory होता है और पार्ट भी है जो कि recommended है पार्ट ए मेंडेटरी इसलिए है क्योंकि उसमें सारे जो भी standard है उसको outline किया गया है और पार्ट भी guidelines है इसलिए उसको recommended है सो एक बार फिर से repeat करते हैं हम लोग कि STCW code को भी two parts में divided है पार्ट ए होता है mandatory क्यों mandatory है क्योंकि उसमें सारे standard को outline किया हो गया है और पार्ट BQ recommended है क्योंकि वो सिर्फ guidelines है अब आते है हम लोग list of chapters of STCW मतलब STCW में कौन-कौन से chapter है तो STCW में total 8 chapters है अब chapter 1 जो है general provisions है chapter 1 है general provisions chapter 2 है master and deck department chapter 2 master and deck department chapter 3 engine department chapter 4 radio communication and radio operator chapter 5 special training requirement for personal on certain type of ships chapter 6 emergency occupational safety medical care and survival function chapter 6 है emergency occupational safety medical care and survival function chapter 7 बोलता है alternative certification चैप्टर 7 है alternative certification और चैप्टर 8 जो है watch keeping से deal करता है चैप्टर 8 watch keeping अब जैसे ही हम लोगों ने उनके STCW के बारे में बता दिया कि उसका full pump क्या है STCW का aim क्या है हमने STCW के content बता दिये तब वो लोग आ जाते हैं कि function अंदर STCW तो वो पूछी लेते हैं कि बता कौन-कौन से function है जो STCW के अंदर में आते हैं तो function कहने का क्या मतलब हुआ पहले हम लोग वो समझते हैं क्या खिर function है क्या तो function इसे way of classifying sea board task and level of responsibilities तो function क्या है वो classify करता है सीब बोड टास्क का मतलब जो भी जिसका duty है उसको function के रूप में बता दिया गया कि कौन-कौन से काम है जैसे कि आप total seven function आते हैं STCW में function 1 जो की navigation है function 2 cargo handling and storage है function 3 controlling the operation of a ship and care for person on board है अब यहां फे function 1 2 और 3 को जब देखते हैं तो हम लोग जो ओरल देते हैं MMD के एक्जाम में वो function 1 2 3 यही function 1 navigation 2 cargo handling और 3 controlling the operation of a ship and care for person on board पतलब जो function के एक्जाम हम लोग दे रहे या certificate of competency जो हम लोगों को COC issue किया जाता है उसमें साफ साफ लिखा होता है कि function 1 2 3 इन्होंने qualify किया है उनके basis पर ही हमें COC दिया जाता है तो जो COC हमें मिल रहे है वो STCW के थ्रू ही आता है जो की three functions जो seven function है STCW के उसमें से three function को qualify करने के बाद हम लोगों को COC मिलता है जो fourth function है Marine Engineering, fifth function है Maintenance and Repair और sixth function है Electrical, Electronics and Control Engineering और seventh function है Radio Communication तो एक बार जो function है उसको फिर से हमनों repeat कर लेते हैं कि function 1 क्या होता है Navigation, function 2 होता है Cargo Handling and Astro Base, function 3 होता है Control of Operation of Ship and Care for Persons on Board chapter function 4 है Marine Engineering, function 5 Maintenance and Repair, function 6 Electrical, Electronics and Control Engineering है chapter 7 है Radio Communication अब हम लोग बात करते है एक नॉर्मल अगर में भी अगर वो पूछ लिया तब ऐसा पूछते तो नहीं यह नॉर्मल अब अगर पूछ लिया कि STCW जो होता है when came in existence, STCW आया कब? तो जब 7th of July 1978 को 7 July 1978 को STCW जो है existence में आया मतलब अगर वो हम लोग पूछते हैं कि when STCW is adopted तो हम लोग अंसर करेंगे 7th of July 1978 अब बोलता है when came in force मतलब कि कब से वो लागो किया गया STCW when came in force 28th of April 1984 28 April 1984 से STCW है in force अब तब से लेकर के 1978 से अभी 2023 है इसके बीच में STCW के दो ही amendment हुए में एक 1995 में और एक 2010 में जो 2010 है उसको मनिला amendment के नाम से भी हम लोग जानते हैं अब मेभी वो क्रोस किप्टिन कर सकते हैं कि 1995 में क्या amendment किया गया था 2010 में क्या amendment किया गया था सब्सक्राइब कोड में इसमें जो बेसिक दो दो तिन तिन पॉइंट भी हम लोग डिसकस कर लेते हैं कि 1995 के अमेंडमेंट में जो भी टेकनिकल एनेक्स थे उन्हों क्या बना दिया रेगूलेशन कर दिया जैसे Rs. CW करेंशन। का जो कंटेंट भी हम लोग देख रहे थे तो उसका injection वन क्या था आर्टिकल सैक्षिन टू था एनेक्स तो उन्होंने क्या कि जो भी एनेक्स स्थे हों इन्होंने रेगूलेशन बना दिया कि अब हम लोग बात सब्सक्राइब करते हैं जो सेकेंड पॉइंट है कि पार्टी स्टू दो कन्वेंशन प्रोवाइड डीटियल इंफोर्मेशन टू आयमों कंसर्णिंग एड्मनेस्ट्रेटिव मेजर्स टेकन फॉर कंप्लाइंस विद्द कन्वेंशन बोलता है कि आयमों ने बोला जो भी इन करो कि आपने क्या अड्मनेस्ट्रेटिव एक्शन लिया कि आप जो है से स्टी सीडवलू कंवेंशन से कंप्लाइ कर रहें तो उसमें इस वस्ट परस्ट टाइम वेंदा आयमों कोल डॉन इंप्लिमेंटेशन इन कंप्लाइंस बट नर्मली फ्लैक एस्टेट एंड को सब आययमों को सम مिट किangen तो जैसे ही वो आययमों को सबमीट करेंगे जो भी कौन सील में फिर सेटी जरनल को सम्मीट करतें तरह जाके से क्रेटरी जो होता है वोäl जैनल engli को सबमीट करता है फिर वहां से बोला जाता है कि आवी आके जैनल ऐस्टेवले से से कंप्लाइ है दा नौर्मली जो 7 था वह फ्लेग स्टेट का था यह पॉर्ट अ करते रहती थी करते रहती थी करते रहती ताकि उनको कंफर्म कर सकाए मैं कि सिसी डब्र अकुंपलाइ कर रहे हैं ह्टी सी है वो कंप्लाई कर रहा है स्टी सी डबलू कन्वेंशन से अब हम आते हैं 2010 के amendments के बारे में 2010 का amendments में सबसे first point क्या बोलता है कि उन्हों ने improved measures to prevent fraud practice associated with certificate of competency and strengthen the evaluation process तो उन्होंने क्या बोला कि जो भी fraud practice होता था related to COC तो उसको उन्होंने एक preventive measures लिया और strengthen the evaluation process मतलब जो यह process सा उस पर और ज्यादा निगरानी रखने को बोला गया नेक्स्ट है कि revise requirement on hours of work and rest मतलब rest hours जो भी होता है सी फ्रेहर का उसको उन्होंने क्या किया revision किया नेक्स्ट बोलता है new requirement for prevention of drug and alcohol तो drug और alcohol से related उन्होंने नए requirements लेके हैं ताकि वो प्रिवेंट कर सेके transportation of drug and alcohol नेक्स्ट बोलता है updated standard relating to medical fitness और medical fitness से related भी उन्होंने नए standard लेकर के आए नेक्स्ट पॉइंट क्या होता है कि new certification requirements for able seafarer जो भी able seafarer है उनके लिए नए certification requirements को उन्होंने 2010 में में मेंशन किया फिर बोलता है new requirement relating training of equipment साच एक डिस्ट तो electronic चार्ट डिस्प्लेंट information system ऐसे equipment के लिए उन्होंने क्या बोला कि नए requirements लेकर आए ताकि उसका training जो है वो सारे सीफेर को दिया जाए अब नेक्स्ट लास्ट पॉइंट बोलता है introduction of modern training methodology इंक्लूडिंग distance learning and web-based learning तो उन्होंने बोलता है कि 2010 में जैसे अभी हम लोगों का जो भी oral हो रहे मेंटी के वह 90 परसेंट क्या हो रहा है तो यह जो online मतलब वे बेस्ट लर्निंग या वे बेस्ट इक्जाम जो हो रहा है इन सारे का प्रोविजन कहां से मिला तो वह उन्होंने STCW 2010 में वह पहले ही बोलके रख्या था या implementation के लिए लाया थे कि उन्होंने modern जो ट्रेनिंग मेतड़ोलोजी है चाहिए वह डिस्टेंस लर्निंग हो जैसे कि हम लोग यह लर्णिंग घर पैठे ही complete करते हैं और वे बेस्ट लर्निंग कोवीट के टाइम पर जो भी online classes हो रहे थे तो उन्होंने इसको 2010 में ही mention किया हुए थे अब इसमें एक पॉइंट सिर्फ डिसकस करेंगे लास्ट कि अगर हम लोगों से पूछा गया कि जो आवास ओफ रेस्ट आवर्स है उसको उन्होंने कैसे डिफाइन किया है तो हाँ पर जो आवर्स ऑस बोलता है कि आप किसी भी सी फेर्लtechn हंसे इन्हें प्प्रियाड ऑफ टून्टि फॉर आवर्स नोट मोर नना 14st hours हम लोगो काम कर वा सकते। या कर सकते। तो हर एक जो डूसी फेरर यह वह फोर्टिन स्वार्वस काम करेंगे इनने पिरियद प्वन्तिफॉर और बोलता है कि मेक्सिमम वह कितना वपिर्च सवेन प्रॉद प्व caucus काम करते इनने पिरियृद ओप सिक्स आवर्स एक तो छे घंटे का होना चाहिए और बागी जो चार घंटा होना उसमें से जो इंटर्वल होता है बिट्विन दा रिमेंग रेस्ट नोट भी एक्सेडिंग 14 सावर्स 14 घंटे से जादा का डिपरेंस में उजो 4 घंटे का रेस्ट है वो नहीं देना चाहिए और एक और रीक्वार्मेंट है